महराश का मुसल्मान बटा हुआ है या एक जुट है इसका टेस्ट आज शत्रपती संभाजी नगर से मुंबई की सड़कों पर हुआ और ये टेस्ट किया असदुद्दीन OVC की पार्टी ने महराश्ट के मुसलिम भाईजान इस तरह माहौल बनाने निकले संभाजी नगर टु मुंबई मार्च वो भी हजारों गाड़ियों के काफिले के साथ रामगिरी महराश का विवादित बयान तो बहाना है चुनावस से पहले मुसलिम वोट की ताकत दिखाना है ओवैसी की पार्टी मजलिस ने महराश्ट का चार्ज छत्रपती संभाजी नगर के पूर्व सांसत इम्तियाज जलील को सौंपा है इम्तियाज जलील ने जल्वा दिखाने का ऐसा प्लान बनाया गुंड प्रवरती के लोग भगवा चोला ओड कर कैसे धंदे करते हैं ये आपने देखे होंगे ये घटिया खिसम का अदमी है जिसकी मानसिक्ता घटिया है तुम्हारा धरम खराब तुम जिसको मानते है वो खराब इसको बुलाया गया है कि तू बोल ऐसा हम चाते है कि महराश्टा का माहुल खराब होकर जो मानसिक्ता इसकी है वही मानसिक्ता सरकार की भी है स्टेज के ओपर खड़े रहके मुसल्मानों को गाली दी जा रही है हमारे धर्म के ओपर गाली दी जा रही है कोई कारवाई नहीं हो रही है पुलिस खामोश बैठी हुई है सरकार प्रशासन है तो इसको बढ़ावा दे रही है आप दंगे भड़काना चाते है आप माहुल खराब करना चाते है आप हरे एक को छोड़ दिये है स्टेज के ओपर की जाओ गाली दे ओ जिसको देना है हम तुमें हाथ नहीं लगने देंगे सरकार सोने का नाटा कर रही है सरकार को जगाने के लिए हम जा रहे है इतना सारा हुजूम जो है वो इस बात की गवाही दे रहा है कि लोगों के अंदर कितनी नाराज़गी है यहां पर यह जो लोग जमा हुए है यह कोई M.I.M. के पूरे कारे करता है ऐसा नहीं है मजलिस के चीफ असदुदीन OVC वक्फ अमेंडमेंट बिल के खिलाफ पूरे हिंदुस्तान के मुसल्मानों को जोडने निकले है OVC फर्स्ट अटेम्ट में C.E.A. पर फेल हो गए OVC सेकंड अटेम्ट में NRC पर भी फेल हो गए OVC ने थर्ड अटेम्ट में वक्फ बिल को पकड़ा है दरिये मत मोडी से मोडी अभी जा रहे हैं बाइबाई हो रहा है इंशाल्ला हो ताला जम्बू कश्मीर हारेंगे हर्याना भी हारेंगे महराश्टा में मंदलिस कामियाब होगी मंदलिस के मेले बनेंगे इंशाल्ला हो ताला इंत्याज जलील बनेगा मेले मुफ्ती स्माइल बनेगा जूलिया से शारूख साब बनेगे शोलापूर से फारूख बनेगा मुंबई वर्सोवा से इंशाल्ला हो ताला रईस रश्करिया और हमारे कई अमेलेस को कामियाब करना है महराश्टा की विधान सवा में जाना है और जाकर उनसे पूछना है कौन है वो जो बोल रहा था मस्जिद में घुसके मारेंगे वक्फ बिल का दाइरा बड़ा है उससे हिंदुस्तान के सभी मुसल्मानों का कुछ न कुछ वास्ता है मगर महराश्ट के मुसल्मानों के लिए कथा वाचक रामगिरी महराश का विवादित बयान ही सबसे बड़ा मुद्दा है रामगिरी महराज के बयान से विधर्ब, मराठवाड़ा, पश्चिम महराष्ट और खांदेश समेट मुंबई के मुसल्मान भी नाराज है OVC की पार्टी को इसमें अपने लिए मौका दिख रहा है इंडिया अलाइंस की पार्टियां, खासकर कॉंग्रेस और NCP, महराष्ट के मुसलिम वोट को अपनी जेब में मान कर चल रही है OVC की पार्टी ने उसमें खलल डाल दिया है रामगिरी महराज और उनका समर्थन करने बाले नितेश राने की गिरफतारी की मांग को लेकर मजलिस का लावलशकर छत्रपती संभाजी नगर से चला तो श्रिडी, माले गाउं, इगतपुरी और काला गाउं पहुंचते-पहुंचते काफिला बड़ा होता चला गया जब तक अरेश करो जल्दी से लोग है जिनका कहना है कि रामगिरी महराज जो है उसे गिरफतार करना चाहिए आपका क्या कहना है नागपुर मुंबाई समरिधी एक्सप्रेस वेपर इम्तियाज जलील का काफिला आया तो एक्सप्रेस वेपर उन्हीं का कबजा हो गया ओपन रूफ वाली गाड़ियों की छट पर बैठ कर और ड्रोन कैमरा लगा कर वीडियो शूट किये गए और रील की शकल में उनको मुबाईल मुबाईल फैलाने का कारोबार चालू हो गया चलती गाड़ियों के उपर बैठने से गाड़ियों में लटक कर सफर करने से चालान करता है लेकिन इनको किसी बात का डर नहीं ओवैसी की पार्टी कहती है ये तो अभी ट्रेलर है पूरी पिक्चर बाकी है एक वक्त ऐसा भी आएगा जब ओवैसी की सेना मुंबई के अंदर दाखिल होगी आज किसी में इतनी हिम्मत नहीं है एक आवास के ओपर इतनी पबलिक अगर आई है तो वो मेरे नाम के ओपर नहीं आई है वो हमारे प्रॉफिट मुहम्मत के ओपर आई है जिनके बारे में गलत बयानी होने के बाउजूद भी लोग उसकी ताइद कर रहे है उसका उब वहाए कॉछो अच्छा हूँ और वो बोल सकता है तो मैं भी बोल सकता हूँ उस्टा बोल सकता हूँ अब आसी मुस्लिम सेंटिमेंट समझते हैं मुस्लिम यूथ की एनरजी को कैसे यूज करना है भैसी को इसका नुस्खा मालوم है रात की मजडिस में क्या नारे लगवाने हैं और दिन के उजाले में कैसे चलना है उवैसी को बहुत अच्छे से आता है महराश्र M.I.M के डिप्ती चीफ सैयद मोहीन मुंबई माच्च से पहले छत्रपती संभाजी नगर पहुँचे तो वहां रात में विवादित नारे लगवाए गए यह नारे सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहे हैं और वैसी जब टीवी पर तकरीर करते हैं तो भड़काओ नारों से तौबा करते हैं लेकिन ग्राउंड पर उनकी पार्टी का नेता ऐसे नारों को रोकने की कोशिश भी नहीं करता यह भीड जुटाने वाले कहते हैं कि उन्होंने किसी को इन्वाइट नहीं किया किसी को परसनल मैसेज नहीं भेजा गया किसी को लाने के लिए गाड़ी का इंतजाम नहीं किया गया सब अपने आप आए हैं अपनी गाड़ियां साथ लेकर आए हैं मुस्लिम मोबलाइजेशन की पावर दिखा कर असदुद्दीन ओवैसी महराष्ट की पावर पॉलिटिक्स में अपनी पार्टी को एक पावर प्लेयर के रूप में स्थापिक करना चाहते हैं 2024 के लोकसभा चुनावों में AI M.I.M.P. महराष्ट में जटका लगा और अंगाबाद की सीट उसके हाथ से निकल गई महराष्ट में लोकसभा की 48 सीटे हैं राज्य में 12% मुस्लिम वोटर हैं लेकिन 48 में से एक भी सीट पर कोई मुस्लिम MP नहीं बन पाया उवैसी इसकी कसर विधानसभा चुनावों में निकालना चाहते हैं महराष्ट में विधानसभा की करीब 20 सीटे ऐसी हैं जहां मुस्लिम वोटर 30 फीसद ते जादा है मालेगाउं सेंट्रल, मानखुर्द शिवाजी नगर, मुंबा देवी, भिवंडी इस्ट, भिवंडी वेस्ट, अमरावती, अकोला वेस्ट, औरंगाबाद सेंट्रल, औरंगाबाद इस्ट, मुंबरा कलबा, वरसोवा, कुरला, बांदरा इस्ट, धारावी, बायकुला, धुले, अनुशक्तिनगर, अंधेरी वेस्ट, मलाड वेस्ट और शोलापूर सेंट्रल. OVC की पार्टी मुसल्मानों को समझाती है कि अगर कौम के वोटर्स ने एकजुट होकर वोट दिया तो इन सीटों पर मुसलिम कैंडिडेट ही जीतेगा. लेकिन महराष्ट्र पॉलिटिक्स की डाइनेमिक्स को देखते हुए ये इतना आसान भी नहीं है. AI M.I.M. ने इंडिया अलाइंस में शामिल होने की अरजी भी लगाई. ये अलग बात है कि OVC के ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हुए वो अरजी मंजूर नहीं हुई. इलेक्षन है इलेक्षन में अभी केंदर सरकार में तो आये नहीं है. अभी महराष्ट्र राज्य सरकार के विए इलेक्षन आ रहे हैं तो उसके लिए उनको लगता हो गया कि हम ऐसे लोगों को संब्रम पैदा करेंगे तो हम जिद जाएगे. मुंबई मार्च के शुरबात इमतियाज जलील ने की. जवाब रामगिरी महराज ने दिया. फिर इमतियाज जलील का भी जवाब आया. लोग सबहा की और विदान सबहा की कितनी भी सीटे खुर्बान है. ठोकर मारते हैं हम ऐसी सीटों के ओपर. अगर हमारे नबी करीम ﷺ के खिलाफ अगर कोई गुस्ताखी करता है तो ऐसी इतनी हल्की राजनिती करने वाला शक्स इमतियाज जलील नहीं है. और दूसरी बात ये है कि मुझे राजनिती करने के लिए ये रामगीरी जैसे घटिया लोगों की जरुरत कभी नहीं पड़ेगी. इन्शालला शमें. अगर जबान इनके मुँ में है तो उससे बहुत खुबसूरा जबान मेरे मुँ में भी है. जिस दिन मैं इस्तिमाल करूँए. जिस दिन मैं खोलूँगा अपनी जबान तो खोई इनके पास अधिकार नहीं रहेगा. मेरे खिलाब भी कारवाई करने के लिए क्यूकि काईदा कानून सब के लिए बराबर है. ओवैसी को पोलराइजेशन में फाइदा है. बीजेपी को भी पोलराइजेशन में फाइदा है. इसलिए दोनों तरफ से हाई पिछ वाले डालॉग मारे जा रहे हैं. बीजेपी ने इस मोर्चे पर नितीश राने को आगे करके रखा हुआ है. जबलेले जेकाई जिहादी जे मुंबाईला डमता है. तेंचा नी तेरांग्या चा काई सम्मध हा मुडा मदे तेनी माला स्पाइदर सांगाओ. गनेच चतूर्ती चा नंतर धालेला इड चा येकाई रैली निगाला है. मुहमद पेगामरांजा वाड़दूसा निमित जुलूस निगाला है. तेंचा जुलूस मदे पलेस्ताइंचे जेंडे कशे पढ़काउले गेले. सर तन से जुदा ये नारे कशे दिले गेले. हिंदून चा विरोधात धान्या आई वहीडी वर गोश्का कशे दिलाए गेले. मंदिर आइंचा वायर जोरा जोरा डीजे कशे लावले गेले. तुम्हें अगर सविधाला ना मानत असाल तर या भारत देशा मदे जिते लोग समक्या हिंदून की दास्ता है. नवट तक के हिंदू हिंदे राता है. महराष्ट में 370 किलोमेटर लंबा मार्च निकलना कोई हसी खेल की बात नहीं है. इसमें करोणों का खर्च होता है, कई हफते की तैयारी होती है. मुस्लिम यूथ को मोबलाईज करने के लिए मैसेजिंग चैनल्स एक्टिवेट करने पड़ते हैं. मार्च का लॉजिस्टिक्स जुटाना पड़ता है. इतना तो है कि OVC की पार्टी ने ये सब कर लिया. समझदारी ये दिखाई कि पार्टी का नाम और पार्टी का जंडा पीछे रखा गया.